हेलो बच्चों, today we will learn class 9 math chapter 1 exercise 1.6। बच्चे इस वीडियो में ना हम लोग क्या करेंगे, Exercise 1.6 के जो भी सारे क्वेश्चन दिए हुए ना उन सारे क्वेश्चन का हम लोग क्या देखेंगे, सॉल्यूशन देखेंगे। और हम लोग सीखेंगे ना कि nikhilam vidhi से या nikhilam sutra से कैसे हम लोग क्या करते हैं, प्रोडक्ट करते हैं, मतलब कि मल्टीप्लाई करते हैं, कैसे हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं वो सीखेंगे। पहले कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट है तो पहले उस, उस बेसिक कॉन्सेप्ट को समझ लीजिए। तो देखिए ना nikhilam vidhi में क्या होता है बच्चे, तो nikhilam vidhi का यूज़ करते हैं हम लोग प्रोडक्ट को फाइंड करने के लिए जब नंबर क्या होते हैं बहुत ही पास पास होते हैं बेस वैल्यू के या सब बेस वैल्यू के। बेस वैल्यू क्या होता है बच्चे, 10, 100, 1000, 10,000 को हम लोग बेस बोलते हैं। और सब बेस क्या होता है, सब बेस क्या होता है बच्चे, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 200, 300, 400, 900 ऐसा हो गया, उसको हम बोलते हैं सब बेस बोलते हैं। तो इसमें आप लोग को सीखना क्या है ना बच्चे, आप लोग एक चीज़ सीखिए इसमें बस, पहले आप, आप लोग सीखिए डेविएशन निकालना। क्या निकालना सीखिए, डेविएशन निकालना सीखिए। तो देखिए डेविएशन मतलब होता है ना कि कौन नंबर, मतलब कि जो नंबर दिया हुआ है ना वो अपने बेस वैल्यू के कितना पास में है, या प्लस में है या माइनस में है। तो देखिए जैसे कि ट्वेल्व, ट्वेल्व क्या है बच्चे, 12 जो है ना बच्चे वो 10 के पास में है, तो 10 से कितना पास है, तो प्लस टू, तो, तो 10 से क्या है इसका डेविएशन प्लस टू हो गया। 9 जो है ना बच्चे वो भी 10 के पास में है, तो लेकिन ये क्या है बच्चे नाइन, नाइन जो है ना वो 10 से ना ग्रेटर नहीं है, स्मॉलर है, तो कितना स्मॉलर है माइनस वन, तो माइनस वन लिख देंगे। 104 बच्चे जो है ना ये ना 100 के पास में है, तो यहाँ, यहाँ पर लिखेंगे प्लस फोर या फिर लिखेंगे और करके लिख लो प्लस जीरो फोर करके लिखेंगे। देखिए एक बेस में एक जीरो है इसलिए यहाँ पर एक नंबर को लिखेंगे, बेस में एक जीरो है इसलिए एक नंबर को लिखेंगे, बेस में डबल जीरो है इसलिए डबल डिजिट में नंबर को लिखेंगे। 98 100 के बेस में होगा और इसको लिखेंगे हम लोग minus zero two. Sir minus क्यों सर, क्योंकि हंड्रेड, क्योंकि 98 जो है ना बच्चे वो 100 में ना 2 माइनस करने पर आता है। 1002 है बच्चे, यहाँ पर लिखेंगे प्लस जीरो जीरो टू और नाइन नाइन टू है तो इसको हम लिखेंगे minus zero zero eight, minus zero zero eight. अगर आपको इतना समझ में आ गया है ना बच्चे तो nikhilam vidhi आप लोग को आसानी से समझ में आ जाएगा। तो बच्चे देखिए ना क्या करता हूँ, आप लोग को नि-, nikhilam vidhi कॉपी में लिख करके समझाता हूँ। तो देखिए बच्चे क्वेश्चन नंबर जो फर्स्ट है ना, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट को कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए बच्चे तो इसमें क्या है, नंबर है 13, तो देखिए बच्चे यहाँ पर मल्टीप्लाई करवाना है, 13 मल्टीप्लाई 13 है, तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहला, सबसे पहला, सबसे पहला स्टेप बच्चे डेविएशन निकालना। तो बच्चे बोलोगे ना कि ना 13 ना सर ना 10 के पास में है, तो 10 इसका बेस है, तो 10 से कितना ग्रेटर है, 10 से ये मोर देन है प्लस थ्री, और यहाँ पर भी 13 ही है तो यहाँ पर भी मोर है ये प्लस थ्री। तो अब करते कैसे हैं, तो बच्चे यहाँ पर याद रखना यहाँ पर ना दो पार्ट करते हैं हम लोग। तो देखिए पहले पार्ट में क्या करते हैं, पहले पार्ट में ना हम लोग बोलेंगे ना कि यहाँ पर 3 है और यहाँ पर भी 3 है, तो बोलोगे कि सर प्लस थ्री का मल्टीप्लाई अगर प्लस थ्री से होगा ना सर तो प्लस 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 होता है और थ्री थ्री जा नाइन होता है, तो कितना आंसर आएगा सर यहाँ पर 9 आ गया। आगे सर अब, अब आगे क्या करेंगे, आगे आप ऐसा कर सकते हो कि या तो आप इन दोनों को प्लस कर सकते हो या तो आप इन दोनों को प्लस कर सकते हो। तो चाहे किसी को भी प्लस करो, प्लस करने पे आएगा बच्चे सिक्सटीन आएगा, थर्टीन प्लस थ्री सिक्सटीन होता है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा बच्चे वन सिक्स नाइन आपका प्यारा सा इसका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए बच्चे one hundred four multiply one hundred two है, तो बोलोगे सर वन हंड्रेड फोर ना सर ये ना हंड्रेड का बेस है सर, तो ये सर हंड्रेड से ना सर ये जीरो फोर ग्रेटर है और ये सर हंड्रेड से जीरो टू ग्रेटर है। क्या करेंगे, आंसर का जो राइट पार्ट है ना, आंसर के राइट पार्ट के लिए इसको आप पेन से भी ड्रॉ कर सकते हो ना, आंसर के राइट पार्ट के लिए क्या करोगे आप, जो ये डेविएशन होता है ना उसको क्या करवाते हैं, मल्टीप्लाई करवाते हैं। तो जीरो फोर को जीरो टू से मल्टीप्लाई करवाओगे तो कितना आएगा, एट आएगा, तो यहाँ पर एट लिख दोगे। बोलो सर यहाँ पर ना अब बच्चे एक, एक ना कॉन्सेप्ट समझिए, यहाँ पर ना देखिए जो बेस है ना, जो बेस है ना बच्चे, जो बेस है ना वो क्या है बच्चे, बेस है ना हंड्रेड है यहाँ पर, और यहाँ पर जो बेस था वो क्या था बच्चे, बेस टेन था, तो टेन में एक जीरो था इसलिए यहाँ पर वन डिजिट रखे थे, लेकिन हंड्रेड में डबल जीरो है इसलिए यहाँ पर दो डिजिट रखेंगे। तो यहाँ पर दो डिजिट सर कैसे रखेंगे, तो आगे में क्या करते हैं जीरो लगा देते हैं, आगे में जीरो लगा दोगे, ठीक है ना। और फिर क्या करोगे, या तो one hundred four plus two कर लो या one hundred two plus four कर लो, आएगा वन हंड्रेड सिक्स ही आएगा, तो वन हंड्रेड सिक्स हो गया, तो इसका आंसर हो गया one hundred six zero eight, और ये क्या हो गया बच्चे आपका प्यारा सा आंसर हो गया। नेक्स्ट देखिए वन हंड्रेड फाइव को मल्टीप्लाई करवाएंगे वन हंड्रेड सिक्स से, तो बोलोगे सर कि वन हंड्रेड फाइव ना सर हंड्रेड के बेस में है और सर इस ये ना क्या है plus zero five more than है और ये sir plus zero six more than है, तो आंसर के चलिए ना ऐसे ही कर लेता हूँ, पेन से ही ड्रॉ कर लेता हूँ। तो आंसर के राइट पार्ट के लिए आप बोलोगे कि फाइव का मल्टीप्लाई सिक्स से करवाओगे तो फाइव सिक्स या थर्टी होता है, ठीक है ना। यहाँ पर भी जीरो, यहाँ पर भी जीरो, तो क्या अब आप यहाँ पर जीरो लगाओगे, तो बोलोगे नहीं सर अब जीरो नहीं लगाएंगे। क्यों लगाएंगे, क्यों, क्योंकि ना बेस है हंड्रेड, हंड्रेड में क्या होता है बच्चे डबल दो, दो जीरो होता है, तो यहाँ पर दो डिजिट में आंसर आना चाहिए, तो, तो दो डिजिट में पहले से ही आंसर आया हुआ है थर्टी, तो अब यहाँ पर जीरो लगाने का कोई भी मतलब नहीं बनता है। और फिर one hundred five plus six कर लो या one hundred six plus five कर लो, आएगा वन हंड्रेड इलेवन ही, तो यहाँ पर आ जाएगा वन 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 थ्री जीरो, और ये आपका क्या हो जाएगा बच्चे प्यारा सा आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए question number four, question number four है बच्चे कि 98 और 94, तो बोलोगे सर 98 में सर 100 का बेस होगा और सर ये ना 100 से ना जीरो टू कम है, टू कम है ये, और नाइन्टी फोर जीरो सिक्स कम है। राइट पार्ट के लिए क्या करेंगे, जीरो टू का multi sorry minus zero point two zero two का माइनस जीरो सिक्स से मल्टीप्लाई करवाएंगे, तो बोलोगे sir minus minus sir plus हो जाएगा और two two six sir twelve हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए हंड्रेड के बेस में दो जीरो है तो दो डिजिट में आंसर होना चाहिए राइट पार्ट का, तो दो डिजिट में पहले से ही हमारा आंसर ट्वेल्व आया हुआ है। और फिर बोलोगे सर 98 में सिक्स को माइनस कर लो या 94 में टू को माइनस कर लो, तो 94 देखो सर इस बार सर इस बार माइनस क्यों करेंगे, क्योंकि बच्चे यहाँ पर माइनस है ना इसलिए माइनस करेंगे, ठीक है ना। 94 में टू का माइनस करो तो कितना आएगा, 92 आएगा, तो आप बोल सकते हो कि 92 वन टू आपका क्या हो जाएगा बच्चे प्यारा सा आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए question number five, question number five क्या है बच्चे, तो क्वेश्चन नंबर फाइव में बोलोगे ना कि सर ये 122 ना सर 100 का बेस है, तो सर यहाँ पर ना प्लस ट्वेंटी टू आएगा, और सर ये 102 ना सर ये भी 100 का बेस है तो यहाँ पर टू आएगा। यहाँ पर ऐसे लाइन ड्रॉ कर देंगे। अब बोलेंगे ना कि सर आ, हम लोग ना आंसर के राइट पार्ट के लिए इन दोनों को मल्टीप्लाई करवाएंगे, तो ट्वेंटी टू को मल्टीप्लाई अगर आप जीरो टू से करवाओगे तो कितना आएगा बच्चे, फोर्टी फोर आएगा। तो बच्चे आप बोलोगे ना कि फोर्टी फोर ना सर, फोर्टी फोर में ना सर ना टू डिजिट है, इसलिए यहाँ पर टू डिजिट लिख सकते हैं। तो फोर्टी फोर हो गया। वन हंड्रेड टू में सॉरी वन हंड्रेड ट्वेंटी टू में आप प्लस टू कर लो या वन हंड्रेड टू में आप ट्वेंटी टू कर लो, तो कितना आएगा बच्चे, वन हंड्रेड ट्वेंटी फोर आएगा। तो इसका आंसर आ जाएगा वन टू फोर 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 और ये आपका क्या हो गया बच्चे, प्यारा सा आंसर हो गया। ठीक है, आई थिंक आपको समझ में आ रहा होगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में बोलोगे सर नाइन्टी सिक्स ना सर हंड्रेड का बेस है, तो यहाँ पर सर ना ये ना माइनस जीरो फोर होगा। नाइन्टी सिक्स हंड्रेड का बेस है, हंड्रेड से कितना कम है, हंड्रेड से ये माइनस फोर कम है, और वन हंड्रेड सेवन सर हंड्रेड से सेवन जीरो प्लस फोर प्लस है। तो बोलोगे सर यहाँ पर ना माइनस जीरो फोर है ना सर, तो माइनस जीरो फोर का मैं मल्टीप्लाई करवाऊंगा जीरो सेवन से, तो बोलोगे फोर सेवन जा ट्वेंटी एट और माइनस प्लस माइनस प्लस क्या होता है बच्चे, माइनस होता है, तो माइनस हम लोग ना यहाँ नहीं लिखते हैं, माइनस हम लोग ऊपर लिखते हैं। तो आंसर का राइट पार्ट क्या आ गया, माइनस आ गया। ठीक है ना। अब क्या करेंगे, लेफ्ट पार्ट के लिए आप बोलोगे ना सर 96 में या तो आप प्लस सेवन कर लीजिए या 107 में आप फोर को माइनस कर लीजिए। तो 107 में जब आप फोर को माइनस करोगे ना बच्चे तो 103 आएगा। तो क्या ये आंसर हो जाएगा? तो नहीं, अभी नहीं होगा। यहाँ पर बच्चे माइनस वाला है ना, तो इसके लिए कुछ कॉन्सेप्ट है। तो 103 को थ्री लिख देंगे, one zero three one zero three हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए हंड्रेड का बेस था तो यहाँ पर डबल जीरो लगाएंगे, हंड्रेड के हंड्रेड में डबल जीरो होते हैं इसलिए डबल जीरो, और यहाँ पर ट्वेंटी एट है, ट्वेंटी एट को माइनस कर दो, तो बोलोगे सर टेन माइनस एट होता है टू और नाइन माइनस टू होता है सेवन और यहाँ टू जीरो वन, तो वन जीरो टू सेवन टू आपका प्यारा सा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है, तो क्वेश्चन नंबर सेवन में ना बोलोगे सर कि one hundred one thousand twelve ना सर थाउजेंड का बेस है, तो यहाँ पर सर जीरो वन टू करके लिखोगे, जीरो जीरो मतलब कि वन टू नहीं लिखोगे क्योंकि थाउजेंड में थ्री जीरोज होते हैं, इसलिए थ्री नंबर में यहाँ पर लिखोगे ना। वन थाउजेंड फोर में प्लस जीरो जीरो फोर होता है। राइट पार्ट के लिए ट्वेल्व को मल्टीप्लाई करोगे फोर से, ट्वेल्व फोर जा थर्टी सिक्स, थ्री डिजिट में आंसर होना चाहिए क्योंकि बेस में तीन जीरो होते हैं, तो यहाँ पर zero three six sorry twelve four जा फोर्टी एट होता है, ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट होता है ना बच्चे, ये रॉन्ग हो गया थोड़ा सा। ट्वेल्व मल्टीप्लाई फोर, ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट होता है, यहाँ पर ये रॉन्ग हो गया, यहाँ पर इधर ना जीरो फोर एट हो गया। अब यहाँ पर बोलोगे कि वन हंड्रेड ट्वेल्व में फोर प्लस कर लोगे ना तो सॉरी वन थाउजेंड ट्वेल्व में फोर प्लस कर लोगे ना सर तो वन थाउजेंड सिक्सटीन आ जाएगा, तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा one zero one six zero four eight और ये आपका क्या आएगा बच्चे, प्यारा सा आंसर रहेगा। बच्चे देखिए ना कैलकुलेशन मिस्टेक ना हो सकता है, आप लोग क्या करिएगा खुद से कैलकुलेशन करिएगा ना, एक बार चेक कर लीजिएगा कि हाँ कहाँ गलत है कहाँ नहीं गलत है। ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या बोला जा रहा है, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स है बच्चे कि नाइन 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 को नाइन सेवेंटी फोर से मल्टीप्लाई करवाओगे तो बोलोगे ना सर नाइन नाइन एट ना सर थाउजेंड का बेस है, तो सर ये ना क्या है थाउजेंड से ना टू कम है, तो यहाँ पर जीरो जीरो टू हो जाएगा। अब बोलोगे सर नाइन सेवेंटी फोर ये भी क्या है, ये भी है बच्चे थाउजेंड का ही बेस है, थाउजेंड का ही बेस है, तो ये बच्चे कितना कम है, तो ये बच्चे बोलोगे ना कि सर ये ना इसने ट्वेंटी सिक्स कम है। तो राइट पार्ट के लिए क्या करते हैं, राइट पार्ट के लिए टू का मल्टीप्लाई करवाओगे ट्वेंटी सिक्स से तो ट्वेंटी सिक्स टू फिफ्टी टू होता है और माइनस माइनस प्लस होता है ना, माइनस माइनस प्लस होता है, तो यहाँ पर हम लोग फिफ्टी टू लिख देंगे। तो क्या मैंने सही लिखा, तो बोलोगे नहीं सर सही नहीं लिखा है आपने, क्योंकि थाउजेंड में सर थ्री जीरोस होते हैं। ठीक है, तो और यहाँ पर थ्री थ्री डिजिट में आंसर होना चाहिए, तो यहाँ पर आ जाएगा जीरो फाइव टू हो जाएगा। और नाइन नाइन एट में या तो ट्वेंटी सिक्स को माइनस कर दो या नाइन सेवन फोर में टू को माइनस कर दो, तो ज़्यादा आसान है नाइन सेवन फोर में टू को माइनस करना, तो नाइन सेवन टू आ जाएगा।
तो बोलोगे कि nine seven two zero five two, ये आपका प्यारा सा आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए वन हंड्रेड सिक्सटीन और नाइन नाइन एट है, तो one hundred six one thousand sixteen जो है ना बच्चे, ये क्या है बच्चे, थाउजेंड का बेस है, तो यहाँ पर जीरो वन सिक्स आ जाएगा। और नाइन नाइन एट ना बच्चे, ये भी थाउजेंड का बेस है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा बच्चे, जीरो जीरो टू आ जाएगा। तो बोलोगे सर कि यहाँ पर ना सिक्सटीन का मल्टीप्लाई मेरे को ना माइनस टू से करवाना है, तो सिक्सटीन टू जा होता है थर्टी टू और प्लस माइनस माइनस यहाँ पर माइनस लगा दोगे, और यहाँ पर क्या है थ्री डिजिट में आंसर देना है ना, तो यहाँ पर हो जाएगा जीरो थ्री टू और यहाँ पर माइनस, ठीक है ना। वन थाउजेंड सिक्सटीन में या तो टू को माइनस कर दो या नाइन नाइन एट में सिक्सटीन को प्लस कर दो, तो वन थाउजेंड सिक्सटीन में टू को माइनस करेंगे ना तो वन थाउजेंड फोर्टीन आएगा। तो बोलोगे सर अभी ये आंसर नहीं आया है, अभी क्या कहते हैं जब भी माइनस रहता है ना तो यहाँ पर ना ये थाउजेंड है, तो थाउजेंड में थाउजेंड में थ्री जीरोस होते हैं, तो यहाँ पर थ्री जीरोस लगाओगे और यहाँ पर लिखोगे जीरो थ्री टू। अब करोगे इसको माइनस, तो माइनस करने पर आएगा टेन माइनस टू होता है बच्चे एट, नाइन माइनस थ्री होता है बच्चे सिक्स, नाइन माइनस जीरो होता है नाइन, यहाँ पर थ्री वन जीरो वन, तो ये आ गया आपका प्यारा सा आंसर। बच्चे देखिए ये ना क्या हो गया, मल्टीप्लाई तो ये हो गया, लेकिन अब आगे बोल रहा है ना कि and verify the answer using digit sum, digit sum का यूज़ करके आंसर को वेरीफाई करिए। तो बच्चे ये जो वेरिफिकेशन वाला है ना बच्चे, वेरीफाई करवाने वाला, मैं आप लोग के लिए ना एक अलग से वीडियो लेकर के आऊँगा जिसमें मैं ना आप लोग को ना डिजिट सम की हेल्प से, डिजिट सम की हेल्प से ना कैसे हम लोग एडिशन को चेक करेंगे कि वो सही है या नहीं, सब्ट्रैक्शन को, multiplication को एंड डिवीजन को चेक करेंगे ना कि वो सही बना है या नहीं बना है। तो उसके लिए एक अलग से वीडियो आएगा, उसको आप देख करके बाद में समझ सकते हो। अभी हम लोग इस एक्सरसाइज में नहीं सीखेंगे कि डिजिट सम करके कैसे हम लोग क्या करते हैं, वेरीफाई करवाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है बच्चे, Exercise 1.6 का ये वीडियो क्या होता है, ओवर होता है। आगे वीडियो में ना आप लोग को क्या होगा, Exercise 1.6 के ना सारे सॉल्यूशन आप लोग को प्रोवाइड होंगे जो भी मैंने आज पढ़ाए हैं आप लोग को। बच्चे आप हमसे कनेक्ट रहने के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो I hope आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा होगा और आपको कुछ नया सीखने को ज़रूर मिला होगा। अगर आपको ये वीडियो क्या लगता है, अच्छा लगता है और मेरा मेहनत अच्छा लगता है, तो please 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 video को लाइक करिए, कमेंट करिए और इसे दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.